Welcome back to our YouTube channel. बहुत सारे प्रश्नों को समाहित करके जो हमारे नोट्स बनाए हुए हैं, उसको इस ऑडियो में लेके आए हैं। और अगर आप पहली बार चैनल पे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि यहाँ TGT, PGT, DSSSB और ऐसे एग्ज़ाम क्रैक करने के लिए आपके लिए यह चैनल बहुत ज़्यादा हेल्पफुल सिद्ध होगा, क्योंकि ऑडियो और वीडियो दोनों बनाते हैं। वीडियो शॉर्ट में और ट्रिक द्वारा भी बनाते हैं तो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल सिद्ध होगा। चलिए अपने प्रश्नों की तरफ चलते हैं। और अगर आप क्लिक किए हैं तो ज़रूर एक दो लोगों को शेयर कर दीजिए ताकि सबके तक यह ऑडियो पहुंच जाए। चलिए, स्वर तीन प्रकार के होते हैं। अपने प्रश्नों की तरफ हम लोग चलते हैं। स्वर तीन प्रकार के होते हैं। अगर आप इसको सुन रहे हैं तो पूरा ज़रूर सुनिए। पूरा सुनने के बाद आपके बहुत सारे प्रश्न एक साथ तैयार हो जाएंगे। आप किसी काम को करते हुए भी इसको सुन सकती हैं। अगर आप हाउस वाइफ हैं और आप TGT PGT की तैयारी कर रही हैं तो ये चैनल आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल सिद्ध होने वाले हैं। तो एक बार ज़रूर जुड़ें और आप कमेंट करके भी बताएं क्या आपको यह ऑडियो अच्छा लग रहा है या वीडियो आपको कैसा लग रहा है, इसको तो ज़रूर बता दीजिए। चलिए प्रश्नों को प्रश्नों की तरफ चलते हैं। स्वर तीन प्रकार के होते हैं, अग्र स्वर, मध्य स्वर और पश्च स्वर। अग्र स्वर, मध्य स्वर और पश्च स्वर। नेक्स्ट है, हर गीतिका के चरण, हर गीतिका के प्रत्येक चरण में 28 मात्रा तथा 16 12 पर यति होती है और यह सममात्रिक छंद है। फिर से सुनिए, हर गीतिका के प्रत्येक चरण में 28 मात्रा तथा 16 और 12 पर यति होती है, यह सममात्रिक छंद है। हर गीतिका का उदाहरण है, हर गीतिका का एक उदाहरण देखिए, सुनिए। अन्याय सह कर बैठे रहना यह महादुष्कर्म है, न्यायार्थ अपने बंधु को भी दंड देना धर्म है। फिर से सुनिए, हर गीतिका का उदाहरण है, अन्याय सहकर बैठे रहना यह महादुष्कर्म है, न्यायार्थ अपने बंधु को भी दंड देना धर्म है। नेक्स्ट है, रोला में चार चरण होते हैं। रोला में कितने चरण होते हैं? तो चार चरण होते हैं। मात्राएं चौबीस होती हैं। रोला में मात्राएं चौबीस होती हैं और इसमें चार चरण होते हैं। रोला के प्रत्येक चरण में ग्यारह तेरह की यति होती है। रोला के प्रत्येक चरण में ग्यारह तेरह की यति होती है। फिर से सुनिए, रोला में चार चरण होते हैं, मात्राएं चौबीस होती हैं, प्रत्येक चरण में ग्यारह तेरह की यति होती है। नेक्स्ट है, विराट की पद्मिनी उपन्यास किसका है? तो यह वृंदावन लाल वर्मा का है। विराट की पद्मिनी यह उपन्यास किसका है? तो यह वृंदावन लाल वर्मा का है। हिंदी के प्रारंभिक काल को वीर गाथा काल किसने कहा? तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा। फिर से सुनिए, हिंदी में हिंदी के प्रारंभिक काल को वीर गाथा काल किसने कहा? तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा।
मिश्र बंधु ने क्या कहा? तो आरंभिक काल कहा। मिश्र बंधु ने क्या कहा? आरंभिक काल कहा। राहुल सांकृत्यायन ने हिंद सिद्ध सामंत काल कहा। गणपति चंद्रगुप्त ने प्रारंभिक काल कहा। हजारी प्रसाद द्विवेदी ने आदिकाल कहा। फिर से सुनिए, मिश्र बंधु ने आरंभिक काल कहा, राहुल सांकृत्यायन ने सिद्ध सामंत काल कहा, गणपति चंद्रगुप्त ने प्रारंभिक काल कहा, आदिकाल को प्रारंभिक काल कहा और हजारी प्रसाद द्विवेदी ने आदिकाल कहा। राजपूत की हार एकांकी किसकी है? तो यह सुदर्शन की है। राजपूत की हार एकांकी किसकी है? तो सुदर्शन जी की है। सावित्री सत्यवान के पौराणिक आख्यान पर आधारित नाटक है। जो सावित्री है वो किसके आख्यान पर आधारित है? तो सत्यवान के पौराणिक आख्यान पर आधारित नाटक है। सती प्रताप इसके रचनाकार भारतेंदु हैं। सती प्रताप के रचनाकार कौन है? तो भारतेंदु जी है। अपभ्रंश का सबसे पहले उल्लेख किया किसने? इसको आप कमेंट द्वारा ज़रूर बताइएगा कि अपभ्रंश का सबसे पहले उल्लेख किसने किया। प्रत्युत का अर्थ होता है बल्कि वरन आदि होता है। क्या होता है? प्रत्युत का अर्थ होता है बल्कि वरन। दंभ के समानार्थी शब्द हैं। दंभ के जो समानार्थी शब्द हैं वो हैं पाखंड, आडंबर, मिथ्या, अभिमान। फिर से सुनिए, दंभ के समानार्थी शब्द हैं पाखंड, आडंबर, मिथ्या, अभिमान। नेक्स्ट है शिवराज भूषण। शिवराज भूषण में तीन सौ चौरासी छंद हैं। शिवराज भूषण में तीन सौ चौरासी छंद हैं। इसमें शिवाजी के क्रियाकलापों का वर्णन किया गया है। फिर से सुनिए, शिवराज भूषण में तीन सौ चौरासी छंद हैं। इसमें शिवाजी के क्रियाकलापों का वर्णन किया गया है। नेक्स्ट है बीसल देव रासो ग्रंथ में काव्य एक प्रेम काव्य या श्रृंगार काव्य है। बीसल देव रासो ग्रंथ काव्य एक प्रेमा प्रेम काव्य या श्रृंगार काव्य है। हिंदी का प्रबंध दुखांत नाटक है। हिंदी का प्रथम दुखांत नाटक कौन सा है? तो रणधीर प्रेम मोहिनी है और यह रचना है लाला श्री निवास दास की। फिर से सुनिए, हिंदी का प्रथम दुखांत नाटक है रणधीर प्रेम मोहिनी, जिसके रचनाकार हैं लाला श्री निवास दास। पतंजलि के गुरु थे कौन? तो पतंजलि के जो गुरु थे वह पाणिनि थे। पतंजलि के गुरु पाणिनि थे। शिवा बावनी में बावन छंदों का प्रयोग किया गया है। शिवा बावनी में कितने छंदों का प्रयोग किया गया है? तो बावन छंदों का प्रयोग किया गया है। इसमें शिवाजी की कीर्ति का वर्णन किया गया है। शिवाजी की कीर्ति का वर्णन किया गया है।
पतंजलि को शेषनाग का अवतार कहा जाता है। पतंजलि को क्या कहा जाता है? तो शेषनाग का अवतार कहा जाता है। खरोष्टी लिपि की उत्पत्ति किस लिपि से हुई है? तो ब्राह्मी लिपि से हुई है। खरोष्टी लिपि की उत्पत्ति किससे, किस लिपि से हुई है? तो ब्राह्मी लिपि से हुई है। नेक्स्ट है, मन्नू भंडारी का उपन्यास है आपका बंटी। मन्नू भंडारी का उपन्यास है आपका बंटी बाल मनोविज्ञान। यह उपन्यास किसका है? तो मन्नू भंडारी का उपन्यास है। फिर से सुनिए कि मन्नू भंडारी का उपन्यास है आपका बंटी बाल मनोविज्ञान। ये मन्नू भंडारी की उपन्यास है। प्रेरणा नामक कहानी रचित है। किसने रचा? प्रेरणा नामक कहानी किसकी है? तो प्रेमचंद की है। खरोष्टी लिपि की उत्पत्ति किससे हुई है? तो खरोष्टी लिपि की उत्पत्ति अरमाइक से हुई है। खरोष्टी लिपि की उत्पत्ति अरमाइक से हुई है। रहीमन चुप है बैठिए, देख दिनन को फेर, जब नीके दिन आए हैं बनत लगी हैं देर। यह कौन सा छंद है? तो यह दोहा छंद है। फिर से सुनिए, रहीमन चुप है बैठिए, देख दिनन को फेर, जब नीके दिन आई हैं बनत न लगी हैं देर। यह कौन सा छंद है? तो यह दोहा छंद है। कल सुनना मुझे काव्य कृति पर साहित्य अकादमी पुरस्कार किसको मिला? तो धूमिल को मिला। फिर से सुनिए, कल सुनना मुझे काव्य कृति पर साहित्य अकादमी पुरस्कार किसको मिला? तो धूमिल को मिला। ब्राह्मी लिपि से दो शैली निकली, कौन कौन सी? तो उत्तरी शैली और दक्षिणी शैली। ब्राह्मी लिपि से कौन कौन शैलियाँ निकली? तो उत्तरी शैली और दक्षिणी शैली निकली। राजस्थानी हिंदी की उपभाषा कौन सी है? तो मेवाती। राजस्थानी हिंदी की उपभाषा है मेवाती। मेवाती उपभाषा है राजस्थानी हिंदी की। नेक्स्ट है, वीरांगना नामक उपन्यास के रचयिता कौन है? तो राम नरेश त्रिपाठी हैं। वीरांगना नामक उपन्यास के रचयिता हैं राम नरेश त्रिपाठी। खुली आंखों का सपना यात्रा वृत्त के लेखक हैं मरुधर मृदुल। फिर से सुनिए कि खुली आंखों का सपना यात्रा वृत्त के लेखक हैं मरुधर मृदुल। यात्रा के बहाने यात्रा वृतांत है किसका? तो मरुधर मरुधर मृदुल का। खुली आंखों का सपना कृति हेतु मरुधर मृदुल को सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार प्रदान किया गया। फिर से सुनिए, खुली आंखों का सपना कृति हेतु मरुधर मृदुल को सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार प्रदान किया गया। नेक्स्ट है, रपट रिपोर्ताज में फणीश्वर नाथ रेणु ने उन्नीस ईस्वी में आए बिहार के भयंकर सूखे और उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में पटना में आई विनाशकारी बाढ़ का सजीव अंकन किया है। फिर से ध्यान से सुनिए, रपट रिपोर्ताज किसकी है? तो फणीश्वर नाथ रेणु की है। और उन्नीस ईस्वी में आए बिहार के भयंकर सूखे और उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में पटना में आई विनाशकारी बाढ़ का सजीव अंकन किया है। किसने किया है? तो फणीश्वर नाथ रेणु ने किया है और रपट रिपोर्ताज में किया है। नेक्स्ट है रिपोर्ताज किस भाषा का शब्द है? तो फ्रांसीसी भाषा का शब्द है रिपोर्ताज। दक्षिण भारत की यात्रा किसकी कृति है? तो यह मोहन राकेश की कृति है। हिंदी अपने जन्म से ही ब्रज भाषा की प्रवृत्ति के साथ खड़ी बोली की प्रवृत्ति को लिए आई थी। ब्रज भाषा के हाथ में हाथ दिए खड़ी बोली उत्तरी कथन है किसका? उत्तरी किसका कथन है? तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल का। ध्यान से सुनिए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल का कथन है कि हिंदी अपने जन्म से ही ब्रज भाषा की प्रवृत्ति के साथ खड़ी बोली की प्रवृत्ति को लिए आई थी। ब्रज भाषा के हाथ में हाथ दिए खड़ी बोली उतरी। नेक्स्ट है भाषा भूषण रचना जसवंत सिन्हा की भी है। भाषा भूषण रचना किसकी है? तो जसवंत सिन्हा की है। रोला सममात्रिक छंद है। आइए जानते हैं कि रोला कौन सी कौन से मात्रिक छंद है? तो सममात्रिक छंद है। इसके प्रत्येक चरण में, इसके प्रत्येक चरण में चौबीस चौबीस मात्राएं होती हैं और प्रत्येक चरण में ग्यारहवीं एवं तेरहवीं पर यति होती है। फिर से सुनिए, रोला या सममात्रिक छंद है जिसके प्रत्येक चरण में चौबीस चौबीस मात्राएं हों तथा प्रत्येक चरण में ग्यारहवीं एवं तेरहवीं पर यति होती है, वहाँ रोला छंद होता है। फणीश्वर नाथ रेणु के रिपोर्ताज कौन कौन से हैं उसको जानते हैं। नेपाली क्रांति कथा, श्रुत अश्रुत, पूर्व, ऋण जल, धन जल, रपट, बन तुलसी की गंध, ये सारी रचनाएं रिपोर्ताज हैं और फणीश्वर नाथ रेणु की रिपोर्ताज हैं। फिर से सुनिए, फणीश्वर नाथ रेणु के रिपोर्ताज जो हैं वो हैं नेपाली क्रांति क्रांति कथा, श्रुत अश्रुत, पूर्व, ऋण जल, धन जल, रपट, बन तुलसी की गंध। नेक्स्ट है अल्मोड़े का बाजार रिपोर्ताज के लेखक हैं प्रकाश चंद्र गुप्त, जिसके रिपोर्ताज हैं, इनकी रिपोर्ताज है स्वराज्य भवन और बंगाल का काल। अल्मोड़े का बाजार रिपोर्ताज के लेखक हैं प्रकाश चंद्र गुप्त। इनके गीतावली मुक्तक काव्य है। गीतावली कैसा काव्य है? तो मुक्तक काव्य है। नेक्स्ट है प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना लंदन में मुल्ला राज आनंद व सज्जाद जहीर के प्रयत्न से हुई थी। प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना लंदन में मुल्ला राज आनंद व सज्जाद जहीर के प्रयत्न से हुई थी। नेक्स्ट है रविंद्र कविता कानन के लेखक कौन है? तो निराला हैं। रविंद्र कविता कानन के लेखक निराला जी हैं। नेक्स्ट है जंगल के जीव कृति किसकी है? तो श्री राम शर्मा की है। जंगल के जीव कृति किसकी है? श्री राम शर्मा की है। नेक्स्ट है रस मीमांसा नामक आलोचन पुस्तिका के लेखक कौन हैं? तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल हैं। फिर रस मीमांसा नामक आलोचना पुस्तिका के लेखक हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल। नेक्स्ट है, नगेंद्र की रचना है रस सिद्धांत। रस सिद्धांत किसकी रचना है? तो यह नगेंद्र की रचना है। मनमाना में कौन सा समास है? तो मनमाना में समास है अव्ययी भाव। मनमाना में कौन सा समास है? अव्ययी भाव समास है। पृथ्वी कल्प रचना किसकी है? तो गिरजा कुमार माथुर की है। नेक्स्ट है, पृथ्वी कल्प रचना किसकी है? तो यह गिरजा कुमार माथुर की है। दामुल का कैदी कहानी प्रेमचंद की है। दामुल का कैदी कहानी किसकी है? तो प्रेमचंद की है। और इसका कथानक लिखने में पुनर्जन्म का सहारा ले लिया गया है। दामुल का कैदी लिखने के लिए पुनर्जन्म का सहारा लिया गया है। नेक्स्ट है, सुदामा चरित्र नामक ग्रंथ के लेखक कौन है? तो कृष्णदास हैं। सुदामा चरित्र नामक ग्रंथ के लेखक कृष्ण दास हैं। आलोचना को भाषाई रीतिबद्धता से उन्होंने वैसे ही मुक्त किया है जैसे निराला ने कविता को, कविता के छंदों से मुक्त किया है। नेक्स्ट है, आलोचना को भाषाई रीतिबद्धता से उन्होंने वैसे ही मुक्त किया है जैसे निराला ने कविता को छंदों के बंधन से मुक्त किया है। यह किसका कथन है? तो यह डॉक्टर रामविलास शर्मा का कथन है। नेक्स्ट है, आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी ने प्रेमचंद की कहानियों की संख्या लगभग 300 मानी है। कितनी मानी है? तो कहानियों की संख्या लगभग 300 मानी है और उर्दू की 100 है। कुल 400 कहानियाँ हैं। आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी ने प्रेमचंद की कहानियों की संख्या लगभग 300 मानी है और उर्दू की 100, तो कुल मिला के 400 कहानियाँ हैं। प्रेमचंद की कहानियों की संख्या पूछी जाए तो 300 है, अगर कुल कहानियों की संख्या पूछी जाए तो 400 ही सही मान्य होगा। नेक्स्ट है, द्विवेदी युग को डॉक्टर नगेंद्र ने जागरण सुधार काल भी कहा है। डॉक्टर नगेंद्र ने जागरण सुधार काल कहा है द्विवेदी युग को। नेक्स्ट है, डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने आदिकाल को संधिकाल नाम दिया है। डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने आदिकाल को संधिकाल नाम दिया है। नेक्स्ट है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने आधुनिक काल की को गद्य काल कहा है। आधुनिक काल को गद्य काल कहा है रामचंद्र शुक्ल ने। नेक्स्ट है, कवित्त रत्नाकर में अध्याय है पाँच। कवि कौन है? तो सेनापति है। कवित्त रत्नाकर के कवि कौन है? तो सेनापति है। कैदी की पत्नी के लेखक कौन है? तो रामवृक्ष बेनीपुरी है। कैदी की पत्नी के लेखक हैं रामवृक्ष बेनीपुरी। भगवती चरण वर्मा की कृति कौन सी है? तो रेखा पतन है, चित्र रेखा है, तीन वर्ष, टेढ़े मेढ़े रास्ते, वह फिर नहीं आई।
नेक्स्ट है, भगवती चरण वर्मा की कृति है रेखा, पतन, चित्ररेखा, तीन वर्ष, टेढ़े मेढ़े रास्ते, वह फिर नहीं आई। ये सारी रचनाएँ किसकी हैं? तो भगवती चरण वर्मा की है। नेक्स्ट है, अंजो दीदी नाटक विधा की रचना है। अंजो दीदी कौन सी विधा की रचना है? तो यह नाटक विधा है और यह किस, इसके लेखक कौन है? तो उपेंद्रनाथ हस्क हैं और इसका प्रकाशन वर्ष है 1955। अंजू दीदी का प्रकाशन वर्ष है 1955 में। नेक्स्ट है, मिस्टर अभिमन्यु नाटक के रचनाकार कौन है? तो लक्ष्मी नारायण लाल हैं। मिस्टर अभिमन्यु नाटक के रचनाकार, नाटककार कौन है? तो लक्ष्मी नारायण लाल हैं। लल्लू लाल की भाषा क्या थी? तो ब्रज भाषा थी। लल्लू लाल की भाषा ब्रज भाषापन थी। लल्लू लाल की भाषा थी ब्रज भाषापन। सदा सुखलाल की भाषा थी पंडिताऊपन। सदल मिश्र की भाषा थी पूर्वीपन। ईसा अल्लाह खां की भाषा थी रंगीन चुलबुली, चटकुली और मुहावरेदार। फिर से एक बार जानिए कि लल्लू लाल की भाषा ब्रज भाषा थी, ब्रज भाषापन था और सदा सुखलाल की भाषा में पंडिताऊपन था, सदल मिश्र की भाषा में पूर्वीपन था और ईसा अल्लाह खां की भाषा में रंगीन चुटबुली, चटकोली और मुहावरेदार इनकी भाषा थी। नेक्स्ट है, दीन दुखियों को भोजन देने की व्यवस्था को क्या कहते हैं? तो सदाव्रत कहते हैं। दीन दुखियों को भोजन देने की व्यवस्था सदाव्रत कहलाती है। पश्चिमी हिंदी की सर्वाधिक प्रमुख बोली कौन सी है? तो ब्रज भाषा है। पश्चिमी हिंदी की सर्वाधिक प्रमुख बोली कौन सी है? तो ब्रज भाषा है। नेक्स्ट है, वक्रोक्ति संप्रदाय के जनक है कुंतक। वक्रोक्ति संप्रदाय के जनक कौन है? तो कुंतक है। इनकी रचना है वक्रोक्ति जीवितम। इनकी रचना है वक्रोक्ति जीवितम। क्षेमेंद्र की रचना है औचित्य विचार चर्चा। क्षेमेंद्र की रचना क्या है? तो औचित्य विचार चर्चा है। क्षेमेंद्र औचित्य संप्रदाय के जनक माने जाते हैं। औचित्य संप्रदाय के जनक कौन है? तो क्षेमेंद्र है। नेक्स्ट है, भामह अलंकार संप्रदाय के जनक हैं। भामह अलंकार संप्रदाय के जनक हैं। बामन रीति संप्रदाय के जनक हैं। बामन जो हैं वो रीति संप्रदाय के जनक हैं। नेक्स्ट है, माघ ने श्री शब्द से शुरू और अंत भी श्री पर खत्म कर दिया है। माघ ने श्री शब्द से शुरू किया और अंत भी श्री पर ही खत्म भी किया। भारवी ने श्री से शुरू कर लक्ष्मी पर अंत किया है। भारवी ने अपनी रचना में श्री से शुरू किया और लक्ष्मी से अंत किया है। पतंजलि राजा पुण्य पुण्यमित्र पुष्यमित्र के समकालीन थे। पतंजलि राजा पुष्यमित्र के समकालीन थे। नेक्स्ट है, पतंजलि ने तीन ग्रंथ लिखे, योग सूत्र, अष्टाध्यायी, आयुर्वेद।
नेक्स्ट है, पतंजलि ने तीन ग्रंथ लिखे, योग सूत्र, अष्टाध्यायी और आयुर्वेद। नेक्स्ट है, चरक संहिता के प्रणेता कहा जाता है किसको? तो पतंजलि को कहा जाता है चरक संहिता के प्रणेता। चरक संहिता के प्रणेता कौन माने जाते हैं? तो पतंजलि माने जाते हैं। नेक्स्ट है, विस्मृत का नील मलिन रस बरसो अपंग के धन से कला अलंकार है कौन सा ये? इसमें अलंकार कौन सा है? तो अनुप्रास अलंकार है। पतंजलि का समय है एक सौ अट्ठावन ईस्वी पूर्व। पतंजलि का समय क्या है? तो एक सौ अट्ठावन ईस्वी पूर्व है। भारवी की माता का क्या नाम था? तो सुशीला नाम था। और पिता का नाम क्या था? धर नाम था। क्या नाम था? धर। पिता का नाम श्रीधर था। भारवी की माता का नाम सुशीला और पिता का नाम श्रीधर था। पत्नी का नाम रसिकवती या रसिका था। उनका वास्तविक नाम दामोदर था और भारवी उन, उनको उपाधि मिली थी। भारवी को भारवी नाम उनकी उपाधि मिली थी। नेक्स्ट है कुआनो नदी कविता संग्रह के कवि सर्वेश्वर दयाल सक्सेना है। कुआनो नदी कविता संग्रह के लेखक कौन है? तो सर्वेश्वर दयाल सक्सेना है। इनकी और रचना है काठ की घंटिया, बाँस का पुल, एक सूनी नाव, गर्म हवाएँ, जंगल का दर्द। एक सूनी नाव, गर्म हवाएँ, जंगल का दर्द, ये सर्वेश्वर दयाल सक्सेना की रचना है। नेक्स्ट है देव कवि रहने वाले थे कहाँ के? तो इटावा के रहने वाले थे। आल्पिन गमला यह पुर्तगाली शब्द है। आल्पिन और गमला यह पुर्तगाली शब्द है। काव्य को शरीर की बात सर्वप्रथम मानते थे कौन? तो दंडी मानते थे। काव्य को शरीर की बात सर्वप्रथम मानने वाले हैं दंडी। काव्य के संदर्भ में आत्मा तत्व की खोज करने की शुरुआत बामन ने किया। काव्य के संदर्भ में आत्मा तत्व की खोज करने की शुरुआत बामन ने किया। नेक्स्ट है, राजा भोज ने पतंजलि को तन के साथ मन का भी चिकित्सक कहा है। नेक्स्ट है, राजा भोज ने पतंजलि को तन के साथ मन का भी चिकित्सक कहा है। किसने कहा है? तो राजा भोज ने कहा है। मुनित्रयी में कौन कौन आते हैं? तो पाणिनि, पतंजलि और कात्यायन मुनित्रयी के अंतर्गत आते हैं। मुनित्रयी के अंतर्गत कौन कौन आते हैं? तो पाणिनि, पतंजलि और कात्यायन आते हैं। नेक्स्ट है, सिद्धों का प्रथम कवि माना गया है किसको? तो सरहपा को माना गया है। सिद्धों का प्रथम कवि सरहपा को माना गया है। नेक्स्ट है, महासुखवाद की कल्पना सरहपा ने सहजयान में किया। सहजयान में महासुखवाद की कल्पना किया सरहपा ने। कादम्बरी बाणभट्ट की प्रौढ़ और अंतिम कृति है। कादम्बरी बाणभट्ट की प्रौढ़ और अंतिम कृति है। नेक्स्ट है, दस दस रूपकम के लेखक कौन है? तो धनंजय हैं। दस रूपकम के लेखक हैं धनंजय। नेक्स्ट है, कुवल कुवलयानंद के रचयिता कौन है? तो अप्पय दीक्षित हैं। कुवलयानंद के रचयिता कौन है? तो अप्पय दीक्षित हैं। चित्र मीमांसा के भी रचना अप्पय दीक्षित ने किया था। नेक्स्ट है, हर्ष के पिता का नाम श्री हीर और माता का नाम मामल्य देवी था। हर्ष के पिता का नाम श्री हीर और माता का नाम मामल्य देवी था। नेक्स्ट है, राज राज तरंगिणी कवि कल्हण की रचना है। राजतरंगिणी किसकी रचना है? तो कल्हण की रचना है। नेक्स्ट है, कवि कंठाभरण के रचनाकार कौन है? तो आचार्य क्षेमेंद्र हैं। कवि कंठाभरण के रचनाकार आचार्य क्षेमेंद्र हैं। चंद्रालोक के रचनाकार कौन है? तो जयदेव हैं। चंद्रालोक के रचनाकार जयदेव हैं। भवभूति को श्रीकंठ पदलांछन कहा गया है। भवभूति को श्रीकंठ पदलांछन कहा गया है। भवभूत के गुरु का नाम था ज्ञाननिधि। भवभूत के गुरु का नाम क्या था? तो ज्ञाननिधि था। भवभूति ने करुण रस को रसराज घोषित किया है। भवभूति ने करुण रस को रसराज घोषित किया है। नेक्स्ट है, भारवी संस्कृत काव्यों में रीति शैली के जन्मदाता हैं। भारवी किस शैली के जन्मदाता है? तो रीति शैली के जन्मदाता हैं। नेक्स्ट है, शुद्ध कला के पारखी कहते हैं उस पार की। शुद्ध कला की पारखी कहते हैं उस पार की पंक्ति के रचयिता कौन है? तो रामविलास शर्मा है। रामविलास शर्मा है। नेक्स्ट है, शुद्ध कविता की खोज के रचनाकार कौन है? तो दिनकर है। शुद्ध कविता की खोज या किसकी रचना है? तो दिनकर की रचना है। दिनकर की और भी रचनाओं को जानते हैं तो दिनकर की जो आलोचना ग्रंथ है वो है काव्य की भूमिका, पंत प्रसाद और मैथिली शरण। ये इनकी आलोचना ग्रंथ है दिनकर की। दिनकर की जो लघु कथा संग्रह है वह है उजली आग। उजली आग लघु कथा संग्रह है। उजली आग लघु कथा संग्रह है। दिनकर की या सांस्कृतिक ग्रंथ कुछ इस प्रकार हैं। दिनकर के जो सांस्कृतिक ग्रंथ हैं वो कुछ इस प्रकार हैं। संस्कृति के चार अध्याय, हमारी सांस्कृतिक एकता, राष्ट्र भाषा और राष्ट्रीय एकता, ये सारे सांस्कृतिक ग्रंथ हैं दिनकर के। नेक्स्ट है यात्रा वृत्तांत दिनकर का है देश विदेश मेरी यात्रा है। देश विदेश और मेरी यात्राएं दिनकर के यात्रा वृत्तांत हैं। दिनकर के संस्मरण हैं लोकदेव नेहरू संस्मरण और श्रद्धांजलियाँ श्रद्धांजलियाँ। दिनकर के जो संस्मरण है वो लोकदेव नेहरू संस्मरण और श्रद्धांजलियाँ। नेक्स्ट है रेडियो रूपक हे राम है। रेडियो रूपक दिनकर का क्या है? तो हे राम है। दिनकर के कुछ निबंध संग्रह इस प्रकार हैं।
दिनकर के निबंध संग्रह हैं मिट्टी की ओर, अर्धनारीश्वर, रेती के फूल, बेड़ी वन, पट पीपल, साहित्य मुखी, आधुनिकता बोध, धर्म नैतिकता और विज्ञान। ये सारे निबंध संग्रह हैं। फिर से सुनिए, दिनकर के निबंध संग्रह कौन कौन से हैं? तो मिट्टी और मिट्टी की ओर, अर्धनारीश्वर, रेती के फूल, वेड़ी वन, बट पीपल, साहित्यमुखी, आधुनिकता बोध, धर्म नैतिकता और विज्ञान। ये सारे दिनकर के निबंध संग्रह हैं। नेक्स्ट है छंदसार। छंदसार सूरत मिश्र का पिंगल विषयक ग्रंथ है। छंदसार सूरत मिश्र का पिंगल विषयक ग्रंथ है। इस ग्रंथ का रचना काल संवत सत्रह सौ पचासी विक्रमी से पहले होना सिद्ध होता है। छंदसार में ग्रंथों की कुल संख्या दो सौ सड़सठ है। छंदसार में ग्रंथों की कुल संख्या कितनी है? तो दो सौ सड़सठ है। दो सौ सड़सठ। छंदसार में दो बार मंगलाचरण आया है। छंदसार में कितनी बार मंगलाचरण आया है? तो दो बार मंगलाचरण आया है। नेक्स्ट है आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का है बसंत आ गया, बनारसी दास चतुर्वेदी मेरी तीर्थ यात्रा, वासुदेव शरण अग्रवाल की रचना है राष्ट्र का स्वरूप, प्रताप नारायण मिश्र की रचना है दांत। नेक्स्ट है मछली घर, यह किसकी रचना है? तो विजय देव नारायण शाही की रचना है। मछली मछली घर किसकी रचना है? तो विजय देव नारायण शाही की रचना है। अपनी शताब्दी के नाम यह दूधनाथ की रचना है। अपनी शताब्दी के नाम दूधनाथ सिंह की रचना है। शब्दों की शताब्दी यह श्री राम शर्मा की रचना है। शब्दों की शताब्दी श्री राम शर्मा की रचना है। साये में धूप दुष्यंत कुमार की रचना है। साये में धूप यह दुष्यंत कुमार की रचना है। वीर पंचरत्न यह लाला भगवान दीन की रचना है। वीर पंचरत्न लाला भगवान दीन की रचना है। उलाहना पंचक अमीर अली मीर की रचना है। उलाहना पंचक अमीर अली मीर की रचना है। मारुति वंदना गिरधर शर्मा नवरत्न की रचना है। कानन कुसुम मुकुटधर पांडे की रचना है। कानन कुसुम किसकी रचना है? तो मुकुटधर पांडे की रचना है। कानन कुसुम मुकुटधर पांडे की रचना है। रघुवीर सहाय के कुछ काव्य संग्रह इस प्रकार हैं। रघुवीर सहाय के काव्य संग्रह कुछ इस प्रकार हैं। तो सीढ़ियों पर धूप, आत्महत्या के विरुद्ध, हंसो हंसो जल्दी हंसो, कुछ पत्ते कुछ चिट्ठियाँ, एक समय था, ये सारे काव्य संग्रह हैं और रघुवीर सहाय के काव्य संग्रह हैं। फिर से एक बार जानिए कि रघुवीर सहाय के काव्य संग्रह कौन कौन से हैं। तो सीढ़ियों पर धूप, आत्महत्या के विरुद्ध, हंसो हंसो जल्दी हंसो, कुछ पत्ते कुछ चिट्ठियाँ, एक समय था, ये सारी का रचनाएं काव्य संग्रह हैं और रघुवीर सहाय की रचना है। नेक्स्ट है शमशेर बहादुर के काव्य को जानते हैं कि शमशेर बहादुर के काव्य कौन कौन से हैं। इसे शॉर्ट भी बन गए हैं, अगर शॉर्ट देखना चाहें तो आप शॉर्ट भी देख सकते हैं, इसकी वीडियो बनी हुई है। शमशेर बहादुर के काव्य कुछ कविताएं, कुछ और कुछ और कविताएं, बात बोलेगी, चुका भी नहीं हूँ मैं, सुकून की तलाश, इतने अपने पास। शमशेर बहादुर के काव्य है कुछ कविताएं, कुछ और कविताएं, बात बोलेगी, चुका भी नहीं हूँ मैं, सुकून की तलाश, इतने अपने पास। ये सारी रचनाएं शमशेर बहादुर के काव्य हैं। नेक्स्ट है अजय खंडहर रांगेय राघव की रचना है। अजय खंडहर किसकी रचना है? तो रांगेय राघव की रचना है। अजय खंडहर रांगेय राघव की रचना है। रसिक प्रिया यह किसकी रचना है? तो केशव दास की रचना है। काव्य प्रकाश चिंतामणि की रचना है। ललित ललाम मतिराम की रचना है। रस रहस्य कुलपति मिश्र की रचना है। ललित ललाम मतिराम की रचना है। रस रहस्य कुलपति की रचना है। और नेक्स्ट इश्कनामा रीति काल के रीति मुक्त कवि बोधा की रचना है। इश्कनामा रीति काल के रीति मुक्त कवि बोधा की रचना है। भाषा भूषण किसकी रचना है? भाषा भूषण किसकी रचना है? तो जसवंत सिंह की रचना है। ललित ललाम मतिराम की रचना है। काव्य निर्णय भिखारी दास की रचना है। जगत विनोद पद्माकर की रचना है। जगत विनोद के रचनाकार कौन है? तो जगत विनोद के रचनाकार पद्माकर है। आधी रात किसकी रचना है? तो लक्ष्मी नारायण मिश्र की रचना है। आधी रात लक्ष्मी नारायण मिश्र की रचना है। आधी रात लक्ष्मी नारायण मिश्र की रचना है। नेक्स्ट है पदुम चरित्र सुधीर अग्रवाल की रचना है। पदुम चरित्र किसकी रचना है? तो सुधीर अग्रवाल की रचना है। स्वर्गारोहण विष्णु दत्त की रचना है। स्वर्गारोहण विष्णु दत्त की रचना है। मधुमालती कथा चतुर्भुज दास की है। मधुमालती कथा चतुर्भुज दास ने लिखा। छिताई वार्ता यह नारायण दास ने लिखा। नारायण दास ने लिखा। नेक्स्ट है आनंद मंजरी के रचयिता त्रिलोक सिंह ठकुरेला एवं इसी शीर्षक से पंडित अंबिका दत्त व्यास ने भी काव्य रचना लिखा है। आनंद मंजरी के रचयिता कौन है? तो त्रिलोक सिंह ठाकुरेला हैं और इसी नाम से पंडित अंबिका दत्त व्यास ने भी काव्य रचना लिखा है। नेक्स्ट है मधुमालती सूफी कवि मंझन की रचना है। मधुमालती सूफी कवि मंझन की रचना है। मधुमालती किसकी रचना है? तो यह सूफी कवि मंझन की रचना है। नेक्स्ट है अनामिका पंडित सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की रचना है। अनामिका पंडित सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की रचना है। सौ अजान एक सुजान के रचनाकार बालकृष्ण भट्ट हैं। सौ अजान एक सुजान के रचनाकार कौन है? तो बालकृष्ण भट्ट हैं। नेक्स्ट है जूही की कली किसकी रचना है? तो यह निराला की रचना है। नौका बिहार सुमित्रानंदन पंत की रचना है। नदी के दीप अज्ञेय की रचना है। पुष्प की अभिलाषा माखनलाल चतुर्वेदी की रचना है। नेक्स्ट है मोर पखा सिर ऊपर रखी हो या किस, इसके रचनाकार कौन है? तो रसखान है। यह कुछ काव्य पंक्तियाँ हैं जिसके रचनाकार कौन है उसको जानेंगे कि मोर पखा सिर ऊपर रखी हूँ इसके रचनाकार कौन है? तो रसखान है। बसों मोहे नैनन में नंदलाल, यह मीरा की पंक्ति है। भक्तन को कहा सीकरी सो काम कुंभनदास की पंक्ति है। प्रीति कर दीन हो गरे छुरी, यह सूरदास की पंक्ति है। फिर से जानिए, मोर पखा सिर ऊपर रखियो रसखान की है। बसो मेरे नयनन में नंदलाल मीरा की पंक्ति है। भक्तन को कहा सीकरी सो काम कुंभनदास की रचना है। प्रीति कर दीन हो गरे छुरी, यह सूरदास की रचना है, सूरदास की पंक्ति है। नेक्स्ट है चिंतामणि के रचनाकार कौन है? रचना का नाम क्या है? तो रसबिलास है। चिंतामणि की रचना का नाम रसबिलास है। रसलीन की रचना का नाम रस प्रबोध है। भिखारी दास की रचना रस सारांश है। मतिराम की रचना रसराज है। चिंतामणि, रसबिलास, रसलीन, रस प्रबोध, भिखारी दास, रस सारांश, मतिराम, रसराज। हंस जवाहिर के रचयिता कासिम शाह हैं। हंस जवाहिर के रचयिता कौन है? तो कासिम शाह हैं। भाव विलास के रचनाकार कौन है? तो देव हैं। भाव विलास के रचनाकार देव हैं। भाषा योग वशिष्ठ का रचना काल क्या है? तो वो सत्रह सौ इकतालीस ईस्वी है। सीढ़ियों पर धूप में कृति के रचनाकार रघुवीर सहाय हैं। सीढ़ियों पर धूप में कृति के रचनाकार कौन है? तो रघुवीर सहाय हैं। भाषा योग वशिष्ठ की रचना काल क्या है? तो सत्रह सौ इकतालीस ईस्वी है। और यह टीजीटी परीक्षा 2021 में पूछा गया प्रश्न है कि भाषा योग वशिष्ठ की रचना काल का समय क्या है? तो सत्रह सौ इकतालीस ईस्वी है। नेक्स्ट है भाषा योग वशिष्ठ राम प्रसाद निरंजनी द्वारा रचित खड़ी बोली गद्य रचना है, जिसका रचना काल रामचंद्र तिवारी ने रामचंद्र तिवारी के अनुसार सत्रह सौ इकतालीस ईस्वी है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने इसी वर्ष को स्वीकार किया है। नेक्स्ट है, दिव्या किसकी रचना है? तो यशपाल की तमस भीष्म साहनी की रचना है। मैला आंचल फणीश्वरनाथ रेणु की रचना है। बलचनमा नागार्जुन की रचना है। फिर से सुनिए, दिव्या यशपाल की रचना है, तमस भीष्म साहनी की रचना है, मैला आंचल फणीश्वरनाथ रेणु की रचना है, बलचनमा यह नागार्जुन की रचना है। तमस उपन्यास भारत पाकिस्तान विभाजन के समय हुए सांप्रदायिक दंगों की पृष्ठभूमि पर आधारित है। इसका अनुवाद 1988 ईस्वी में अंग्रेज़ में, अंग्रेज़ी में किया गया। इस उपन्यास पर टेलीविज़न धारावाहिक भी बनाया जा चुका है, जिसमें ओमपुरी और अमरीश पुरी जैसे कलाकारों ने अपना योगदान दिया है। नेक्स्ट है, भीष्म साहनी को तमस के लिए 1975 ईस्वी में साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला। भीष्म साहनी को तमस के लिए 1975 ईस्वी में साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला। नेक्स्ट है, पत्रहीन नग्न गाछ, पत्रहीन नग्न गाछ कविता, मैथिली कविता संग्रह पर नागार्जुन को साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला। नेक्स्ट है, नागार्जुन को भारत भारतीय पुरस्कार, मध्य प्रदेश के मैथिली शरण गुप्त पुरस्कार और बिहार सरकार के राजेंद्र प्रसाद पुरस्कार से सम्मानित किया गया। नागार्जुन को दिल्ली की हिंदी अकादमी का शिखर सम्मान भी मिला है। नेक्स्ट है, सूरदास की रचना है सूरसागर, जगन्नाथ दास की रचना है उद्धव शतक, कबीर की रचना है बीजक, सुमित्रानंदन पंत की रचना है लोकायतन। फिर से सुनिए, सूरदास की रचना सूरसागर है, जगन्नाथ दास की रचना उद्धव शतक है, कबीर की रचना बीजक है और सुमित्रानंदन पंत की रचना लोकायतन है। नेक्स्ट है, लाल टीन की छत, लाल टीन की छत यह किसकी रचना है? तो निर्मल वर्मा की है। आपका बंटी यह मन्नू भंडारी की रचना है। जुगलबंदी गिरिराज किशोर की रचना है। जुगलबंदी गिरिराज किशोर की रचना है। पचपन खंभे लाल दीवारें यह किसकी रचना है? तो उषा प्रियंवदा की रचना है। लाल टीन की छत निर्मल वर्मा, आपका बंटी मन्नू भंडारी, जुगलबंदी गिरिराज किशोर, पचपन खंबे लाल दीवारें उषा प्रियंवदा। नेक्स्ट है, मानस के हंस अमृतलाल नागर की रचना है। झूठा सच यशपाल की रचना है। टेढ़े मेढ़े रास्ते भगवती चरण वर्मा की रचना है। मछली मरी हुई राजकमल चौधरी की रचना है। टेढ़े मेढ़े रास्ते के लेखक कौन है? यह क्वेश्चन आया हुआ है टीजीटी पुनर्परीक्षा 2004 में, तो भगवती चरण वर्मा है। टेढ़े मेढ़े रास्ते के लेखक हैं भगवती चरण वर्मा। नेक्स्ट है, क्या भूलूं, क्या याद करूँ, यह किसकी रचना है? तो हरिवंश राय बच्चन की रचना है। रशीदी टिकट यह अमृता प्रीतम की रचना है। आवारा मसीहा विष्णु प्रभाकर की रचना है। कलम का सिपाही अमृत राय की रचना है। क्या भूलूं, क्या याद करूँ, हरिवंश राय बच्चन की रचना है। रसीदी टिकट अमृता प्रीतम की रचना है। आवारा मसीहा विष्णु प्रभाकर की रचना है। कलम का सिपाही अमृत राय की रचना है। क्या भूलूं, क्या याद करूँ, आत्मकथा है और आवारा मसीहा जीवनी है। तंत्रालोक से अंतरालोक तक यात्रा साहित्य है। मेरा परिवार रेखा चित्र है। मेरा परिवार क्या है? तो रेखा चित्र है। इस तरह सारे प्रश्न आपको याद हो जाएँगे। अगर एक बार नहीं तो दो तीन बार आप इस ऑडियो को सुन लेंगे तो सारे क्वेश्चन बहुत आसानी से तैयार हो जाएँगे। बिल्कुल मिलान करने के लिए सारे प्रश्न आते हैं, तो अगर आपको याद रहेंगे कि कौन सी रचना किसकी है तो बहुत आसानी से आप आराम से याद कर सकते हैं और अच्छे से लगा भी सकते हैं और आपके सारे क्वेश्चन सही हो जाएँगे अगर दो चार बार ये ऑडियो आप सुन लिए। किसी काम को करते हुए भी इस ऑडियो को आप सुन सकते हैं। अगर अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए आगे अपने प्रश्नों की तरफ चलते हैं। शेखर एक जीवनी यह किसकी रचना है? तो यह अज्ञेय की रचना है। शेखर एक जीवनी अज्ञेय है इसके लेखक। और अशोक के फूल हजारी प्रसाद द्विवेदी, क्या भूलूं क्या याद करूं हरिवंश राय बच्चन की रचना है और यह आत्मकथा है। नेक्स्ट है प्रेम चंद की रचना है मंगलसूत्र, इरावती जयशंकर प्रसाद की है। और आवारा मसीहा यह विष्णु प्रभाकर की रचना है। तमस भीष्म साहनी की रचना है। नेक्स्ट है प्रिय प्रवास हरिऔध की रचना है। रंग में भंग मैथिली शरण गुप्त की रचना है। मृत्युंजय राम देवी प्रसाद पूर्ण की रचना है। मृत्युंजय राय देवी प्रसाद पूर्ण की रचना है। पथिक राम नरेश त्रिपाठी की रचना है। नेक्स्ट है बाणभट्ट की आत्मकथा यह हजारी प्रसाद द्विवेदी की रचना है। शेखर एक जीवनी अज्ञेय की रचना है। आधे अधूरे मोहन राकेश की रचना है। संस्कृति के चार अध्याय रामधारी सिंह दिनकर की रचना है। संस्कृति के चार अध्याय रामधारी सिंह दिनकर की रचना है। नेक्स्ट है अरे वो करुणामय प्रभामय यह किसकी रचना है? तो यह अज्ञेय की है। अरे ओ करुणा प्रभामय अज्ञेय की रचना है। धूप के धान गिरिजा कुमार माथुर की रचना है। धूप के धान गिरिजा कुमार माथुर की रचना है। खुशबू के शिलालेख भवानी प्रसाद मिश्र की रचना है। चाँद का मुँह टेढ़ा है यह मुक्ति बोध की रचना है। खुशबू के शिलालेख भवानी प्रसाद मिश्र की रचना है। चाँद का मुँह टेढ़ा है मुक्तिबोध की रचना है। नेक्स्ट है इत्यालम अंगे अज्ञेय की रचना है। ठंडा लोहा धर्मवीर भारती की रचना है। गीत फरोश भवानी प्रसाद मिश्र की रचना है। संशय की एक रात नरेश मेहता की रचना है। सारे जो रचनाएँ हैं वो आपको बहुत अच्छे से याद हो जाएगी, क्योंकि यह मिलान करने के लिए आता है। तो अगर सभी रचनाओं को पता होगा कि कौन इस रचना के कौन से लेखक हैं तो आप बहुत आसानी से लगा सकते हैं। और कई बार होता है कि हमारे कानों में वो शब्द गूंजने लगता है जो हम पढ़े होते हैं, सुने होते हैं। तो आप सुन के भी बहुत अच्छा कर सकते हैं और सुन के सारे प्रश्नों को याद कर सकते हैं। वैसे तो वीडियो भी बनाते हैं और वीडियो भी बनाएँगे तो आप लोग कमेंट एक बार ज़रूर करिए कि इससे आपको कितना फ़ायदा हो रहा है और अच्छा आपको याद हो जा रहा है कि नहीं हो हो रहा है, इसको कमेंट द्वारा आप ज़रूर बताइएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की तरफ़ देखते हैं। रसवंती रामधारी सिंह दिनकर की कृति है। रसवंती किसकी कृति है? तो रामधारी सिंह दिनकर की कृति है। रसवंती किसकी कृति है? तो रामधारी सिंह दिनकर की कृति है। नेक्स्ट है, प्रताप नारायण मिश्र की रचना है विलायत यात्रा। विलायत यात्रा किसकी रचना है? तो प्रताप नारायण मिश्र की रचना है। रांगेय राघव की रचना है तूफानों के बीच। रांगेय राघव की रचना है तूफानों के बीच। काका कम कल कालेलकर, काका कालेलकर की रचना है यह हिमालय यात्रा। काका कालेलकर की रचना है हिमालय यात्रा। मोहन राकेश की रचना है आखिरी चट्टान तक। आखिरी चट्टान तक मोहन राकेश की रचना है। नेक्स्ट है आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी साहित्य का इतिहास उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में लिखा। तुलसीदास ने रामचरितमानस की रचना लगभग पंद्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में की। अज्ञेय ने तार सप्तक का प्रकाशन उन्नीस सौ तिरालीस ईस्वी में किया। जयशंकर प्रसाद ने कामायनी की रचना 1936 ईस्वी में की। नेक्स्ट है, उर्दू को यामिनी भाषा कहने का श्रेय किसको है? तो लल्लू लाल को है। लल्लू लाल खड़ी बोली गद्य के प्रथम चार उन्नायकों में से एक हैं। इन्होंने उर्दू को यामिनी भाषा कहा है। लल्लू लाल उर्दू को क्या कहा है? तो भा, यामिनी भाषा कहा है। ये फोर्ट विलियम कॉलेज कलकत्ता में भाषा मुंशी पद पर रहे। सिंहासन बत्तीसी सभा विलास सभा विलास लाल चंद्रिका राजनीति प्रेम सागर तथा शकुंतला नाटक इनकी प्रमुख कृति है। ध्यान से सुनिए फिर से। लल्लू लाल खड़ी बोली गद्य के प्रथम चार उन्नायकों में से एक है। इन्होंने उर्दी उर्दू को यामिनी भाषा कहा है। ये फोर्ट विलियम कॉलेज कलकत्ता में भाषा मुंशी पद पर रहे। सिंहासन बत्तीसी, सभा विलास, लाल चंद्रिका, राजनीति, प्रेम सागर और शकुंतला नाटक इनकी प्रमुख कृतियाँ हैं। रस रतन के रचयिता कौन है? तो पुहकर हैं। रस रतन के रचयिता पुहकर हैं। और यह क्वेश्चन आया हुआ है कि दिल्ली केंद्रीय विद्यालय पीजीटी परीक्षा 2015 में पूछा गया प्रश्न है। उर्दू को यामिनी भाषा कहने का श्रेय किसको प्राप्त है, यह भी पूछा गया है टीजीटी परीक्षा 2021 में। 2021 में पूछा गया है। नेक्स्ट है, रस रतन के रचयिता कौन है? तो पुहकर है। पुहकर कवि ने सोलह सौ सोलह ईस्वी में रस रतन नामक प्रेम कथानक काव्य लिखा था, जिसमें रस रंभावती और सूर, सूरसेन की प्रेम कथा है। पुहकर कवि ने सोलह सौ सोलह ईस्वी में रस रतन नामक प्रेम कथानक काव्य लिखा था, जिसमें रंभावती और सूरसेन की प्रेम कथा है। यह प्रतापपुर मैनपुरी के निवासी थे। जो पोकर थे वो कहाँ के निवासी थे? तो यह प्रतापपुर मैनपुरी के निवासी थे। नेक्स्ट है, रणमल छंद के रचयिता कौन है? यह भी प्रश्न एनवीएस प्रवक्ता परीक्षा 2019 में पूछा गया प्रश्न है कि रणमल छंद का रचयिता कौन है? तो रणमल छंद के रचयिता जो हैं वो है श्रीधर। श्रीधर की कृति है रणमल छंद और जो धा, जो चारणी शैली में लिखी गई है। रणमल थल छंद, जो रणमल छंद है वह चारणी शैली में लिखी गई है। यह ऐतिहासिक कथा वस्तु पर आधारित साहित्यिक कृति है। रणमल छंद साहित्यिक कृति है और किस पर आधारित है? तो ऐतिहासिक कथा वस्तु पर आधारित है। नेक्स्ट है, श्रांत पथिक की रचना श्रीधर पाठक ने की। श्रांत पथिक की रचना किसने की? तो श्रीधर पाठक ने की। चंदन बाला रास का रचयिता कौन है? चंदन बाला रास का रचयिता है आसगु आसगु। चंदन बाला रास का रचयिता कौन है? तो आसगु है। चंदन बाला रास के रचयिता आदिकालीन कवि आसगु हैं। इनकी अन्य रचना है जीव दया रास। इनकी अन्य रचना कौन सी है? तो जीव दया रास है। अन्य आदिकालीन कवियों की रचनाएं कुछ इस प्रकार हैं। तो शालिभद्र सूरी किसकी रचना है? तो भारतेश्वर बलि बाहु बाहुबली रास की है। भारतेश्वर बाहुबली रास की है। शालिभद्र सूरी जिन धर्म सूरी स्थूल भद्र रास की है। और सुमतिगण यह नेमिनाथ रास की है। फिर से सुनिए कि शालिभद्र सूरी भारतेश्वर बाहुबली रास की है, जिन धर्म सूरी स्थूल भद्र रास की है और सुमतिगण यह नेमिनाथ रास की रचना है।
चंदन बाला रास के रचयिता कौन है? यह आसगु कवि हैं। यह जीआईसी प्रवक्ता परीक्षा 2017 में पूछा गया प्रश्न है। नेक्स्ट है, रामचंद्रिका का रचना समय कब है? तो 1601 ईस्वी में रामचंद्रिका की रचना है, समय है। रामचंद्रिका का समय है 1601 ईस्वी। रामचंद्रिका केशवदास द्वारा रचित है। इसका रचना काल है 1601 ईस्वी। संवत सोलह सौ अट्ठावन संवत माना जाता है। चित्रावली उस्मान की रचना। चित्रावली किसकी रचना है? उस्मान की रचना है। मधुमालती के रचनाकार कौन है? तो मंझन है। मधुमालती जिसका समय है 1545 ईस्वी, इसके रचनाकार कौन है? तो मंझन है। इसमें अवधी भाषा एवं दोहा चौपाई छंद का प्रयोग हुआ है। मधुमालती में अवधी भाषा और दोहा चौपाई का छंद का प्रयोग हुआ है तथा इसके नायक नायिका दर्शन जन्य प्रेम के साथ पूर्व जन्म के प्रणय संस्कारों की महत्ता दिखाई गई है। मधुमालती के रचनाकार कौन है? इस तरह के प्रश्न आते हैं। यह DSSSB PGT परीक्षा 2021 में पूछा गया प्रश्न है कि मधुमालती के रचनाकार कौन है? तो मंझन है। मृगावती किसकी रचना है? मृगावती के लेखक कौन है? यह पीजीटी परीक्षा 2013 में आया हुआ प्रश्न है। मृगावती के लेखक कौन है? तो कुतुबन है। मृगावती के लेखक कुतुबन है। इसकी रचना 909 हिजरी अर्थात 1503 ईस्वी में हुई थी। मृगावती में नायक मृगी रूपी नायिका पर मोहित हो जाता है और उसकी खोज में निकल पड़ता है। पंडित रामचंद्र शुक्ल के अनुसार ये जौनपुर के बादशाह हुसैन शाह के आश्रित थे। आचार्य रामचंद्र शुक्ल मृगावती को 1501 ईस्वी में इसकी रचना मानते हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल मृगावती मृगावती की रचना कब मानते हैं? तो 1501 ईस्वी में मानते हैं। कुतुबन किस बादशाह के आश्रित कवि थे? यह प्रश्न आया हुआ है एनवीएस प्रवक्ता परीक्षा 2019 में। कुतुबन किस बादशाह के आश्रित कवि थे? तो हुसैन शाह के आश्रित कवि थे। नेक्स्ट है, मृगावती के रचनाकार कौन है? यह टीजीटी परीक्षा 2016 में पूछा गया प्रश्न है। तो यह कुतुबन थे। कुतुबन मृगावती के रचनाकार थे। कुतुबन द्वारा रचित ग्रंथ का क्या नाम है? यह टीजीटी परीक्षा 2016 में पूछा गया प्रश्न है। तो यह मृगावती थी। कुतुबन की रचना कौन सी है? ये भी एनबीएस प्रवक्ता परीक्षा 2014 में पूछा गया प्रश्न है। तो कुतुबन की रचना मृगावती है। नेक्स्ट है, माधवानल कामकंदला काव्य के रचयिता आलम है। माधवानल कामकंदला काव्य के रचयिता कौन है? तो आलम है। यह आश्रम पद्धति प्रवक्ता परीक्षा 2012 और 2009 में पूछा गया प्रश्न है। फिर से सुनिए, माधवानल कामकंदला काव्य के रचयिता आलम है। आलम रीति मुक्त काव्यधारा के प्रमुख कवि हैं। आलम जो हैं वह रीति रीति मुक्त काव्यधारा के प्रमुख कवि हैं।
आलम के नाम से चार ग्रंथों का उल्लेख मिलता है। माधवानल, कामकंदला, श्याम स्नेही, सुदामा चरित तथा आलम बेली, आलम केली। इनके दो ग्रंथ हैं, प्रेमाख्यान काव्य परंपरा व सुदामा चरित्र। कृष्ण कृष्ण भक्ति काव्य परंपरा की प्रबंधात्मक रचनाएँ हैं। आलम बेली मुक्तक काव्य रचना है। आलम बेली क्या है? तो मुक्तक काव्य रचना है। इनकी रचनाओं में, यानी आलम की रचनाओं में भावों की प्रधानता है। ज्ञानदीप के रचयिता का नाम क्या है? तो ज्ञानदीप किसकी रचना है? तो शेख नबी की रचना है। ज्ञानदीप के रचनाकार हैं शेख नबी और यह टीजीटी परीक्षा 2016 में पूछा गया प्रश्न है कि ज्ञानदीप के रचयिता कौन है? ज्ञानदीप के रचयिता हैं शेख नबी। जौनपुर जनपद में दोस्तपुर के निकट अद अदल मऊ के निवासी सूफी कवि शेख नबी ने ज्ञानदीप की, की रचना सम्राट जहांगीर के शासनकाल में 1026 हिजरी विक्रम संवत यानी 1676 में की थी। इनमें रानी देवयानी तथा राजा ज्ञानदीप की प्रेम कथा का वर्णन है। ज्ञानदीप में रानी देवयानी और राजा ज्ञानदीप की प्रेम कथा का वर्णन हुआ है। ज्ञानदीप की भाषा अवधि है। ज्ञानदीप की भाषा कौन सी है? तो अवधि है। और इसमें सिंहलाज का उल्लेख हुआ है। किसका हुआ है? तो सिंहलाज का उल्लेख हुआ है ज्ञानदीप में। और ज्ञानदीप किसकी रचना है? तो शेख नबी की रचना है। नेक्स्ट है, चित्रावली किसकी रचना है? चित्रावली किसकी रचना है? तो चित्रावली उस्मान की रचना है। चित्रावली के जो रचनाकार हैं वह उस्मान है। यह भी प्रश्न आया हुआ है टीजीटी परीक्षा 2003 में कि चित्रावली किसकी रचना है? तो यह उस्मान की रचना है। इन्होंने इसकी रचना 1613 ईस्वी में की थी। उस्मान ने चित्रावली की रचना 1613 ईस्वी में की थी। ये गाजीपुर के निवासी थे। उस्मान जो थे वो गाजीपुर के निवासी थे। चित्रावली में चौपाई की सात सात अर्धालियों, चौपाई के दो चरणों को अर्धाली कहते हैं। चौपाई के दो चरणों को क्या कहते हैं? तो अर्धाली कहते हैं। के पश्चात यानी चित्रावली में चौपाई की सात सात अर्धालियों के पश्चात एक एक दोहे का प्रयोग किया गया है। शेख नबी की रचना ज्ञानदीप, कासिम शाह की हंस जवाहिर तथा नूर मोहम्मद की अनुराग बांसुरी है। नूर मोहम्मद की रचना कौन सी है? तो अनुराग बांसुरी है। कासिम शाह की रचना हंस जवाहिर है और नूर मोहम्मद की रचना बांसुरी है, अनुराग बांसुरी है। नेक्स्ट है, डॉक्टर गोपाल राय ने किस कृति को हिंदी का पहला उपन्यास माना है? डॉक्टर गोपाल राय ने किस कृति को हिंदी का पहला उपन्यास माना है? यह प्रश्न आया हुआ है असिस्टेंट प्रोफेसर परीक्षा 2021 में पूछा गया प्रश्न है।
देवरानी जेठानी की कहानी को डॉक्टर गोपाल राय ने पहला उपन्यास माना है, देवरानी जेठानी की कहानी को। डॉक्टर गोपाल राय ने पंडित गौरीदत्त द्वारा रचित उपन्यास, यह देवरानी जेठानी की कहानी उपन्यास किसकी रचना है? तो पंडित गौरी दत्त की रचना है। देवरानी जेठानी की कहानी को हिंदी का प्रथम उपन्यास माना है किसने? तो गोपाल राय ने। इस उपन्यास में पारिवारिक ईर्ष्या, द्वेष, मनमुटाव एवं वाद विवाद का वर्णन है। सामाजिक पृष्ठभूमि पर लिखा गया यह उपन्यास प्रेमचंद पूर्ववर्ती है। नेक्स्ट है, परीक्षा गुरु को सर्वसम्मानित से हिंदी का प्रथम उपन्यास माना जाता है। इसके रचनाकार लाला श्रीनिवास दास है। भाग्यवती उपन्यास के रचनाकार श्रद्धाराम फिलौरी हैं। भाग्यवती उपन्यास के रचनाकार कौन है? तो श्रद्धाराम फिलौरी हैं। वामा शिक्षक उपन्यास मुंशी ईश्वरी प्रसाद तथा कल्याण राय द्वारा लिखा गया है। वामा शिक्षक उपन्यास किसकी रचना है? तो मुंशी ईश्वरी प्रसाद तथा कल्याण राय द्वारा लिखी गई रचना है। नेक्स्ट है, हिंदू मग पर पावन राख्यो काजो बहुते हिंदी भाख्यो। यह उक्ति किस रचना और रचनाकार से संबंधित है? तो यह नूर मोहम्मद की रचना अनुराग बांसुरी से संबंधित है और यह टीजीटी परीक्षा 2010 में पूछा गया प्रश्न है। नेक्स्ट है, हिंदू मग पर पावन राख्यो काजो बहुत हिंदी भाख्यो। यह उक्ति किस रचना और रचनाकार से संबंधित है? तो नूर मोहम्मद और अनुराग बांसुरी से संबंधित है। नूर मोहम्मद हिंदी के बादशाह मोहम्मद शाह के समकालीन थे और सबरहद नामक स्थान के रहने वाले थे, जो जौनपुर आजमगढ़ की सरहद पर है। उन्होंने ग्यारह सौ सत्तावन, ग्यारह सौ सत्तावन हिजरी में इंद्रावती नामक एक सुंदर आख्यान काव्य लिखा। फिर से सुनिए, ग्यारह सौ सत्तावन हिजरी विक्रम संवत 1801 ईस्वी में इंद्रावती नामक एक सुंदर आख्यान काव्य लिखा, जिसमें कलिंजर के राजकुमार राजकुंवर और आगमपुर की राजकुमारी इंद्रावती की प्रेम कहानी है। इंद्रावती की रचना करने पर शायद नूर मोहम्मद को समय समय पर यह उपालंभ सुनने को मिलता था कि तुम मुसलमान होकर हिंदी भाषा की रचना करने क्यों गए। इसी से अनुराग बांसुरी ने इसी से अनुराग बांसुरी के आरंभ में इन्हें यह सफ़ाई देने की ज़रूरत पड़ी कि हिंदू मग पर पाँव न राख्यो, का जो बहुते हिंदी बाख्यो। नेक्स्ट है, नूर मोहम्मद फारसी के अच्छे आलिम थे। फारसी में इन्होंने एक दीवान के अतिरिक्त सैज तुक हकायत इत्यादि बहुत सी पुस्तकें लिखी थी। फिर से सुनिए, नूर मोहम्मद फारसी के अच्छे आलिम थे और फारसी में इन्होंने एक दीवान के अतिरिक्त सैजतुक हकायत इत्यादि बहुत सी पुस्तकें लिखी थी। नेक्स्ट है, अनुराग बांसुरी की रचना का समय। अनुराग बांसुरी की रचना अवधी भाषा में की गई और इसका जो समय है 1178 हिजरी अर्थात सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी। अनुराग बांसुरी के रचनाकार कौन है? तो नूर मोहम्मद है। यह यूके पीजीटी 2020 में पूछा गया प्रश्न है कि अनुराग बांसुरी के रचनाकार कौन है? तो नूर मोहम्मद है। नेक्स्ट है, हिंदू मग पर पाँव न राख्यो का जो बहुत हिंदी भाख्यो, यह का पंक्तियाँ किस बोली में है? तो यह अवधी भाषा में है। यह टीजीटी परीक्षा 2016 में पूछा गया प्रश्न है। नेक्स्ट है, हिंदी भाषा में रचना करने पर किस सूफी कवि को मुसलमानों का उपालंभ सुनने को मिला था? यह पीजीटी परीक्षा 2013 में पूछा गया प्रश्न है। तो नूर मोहम्मद को, नूर मोहम्मद को सुनना पड़ा था। नेक्स्ट है, सूफी काव्य परंपरा का एक ग्रंथ है इंद्रावती, इसके रचनाकार कौन है? तो नूर मोहम्मद है।